तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगल पे मैं हूँ आपका दोस्त शुभम मिश्रा तो एशिया कब 2022 की शुरुआत होने जा रही है आज से जहां पर 27 अगस्त को पहला मुकाबला खेला जाएगा श्विलंका और अफगानिस्तान की बीच में दुबई के दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में इंडियन टाइम के हिजाब से शाम के साड़े साथ बजे से तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस पहले मुकाबले में दोनों टीमों की फाइनल प्लेंग 11 कैसी नजर आएगी क्योंकि जो लेटेस रिपोर्ट्स निकल कर आई हैं उसके अनुसार में आपको इस मुकाबले के लिए दोनों टीमों की प्लेंग 11 कॉंबिनेशन बताने वाला हूँ इसलिए दोस्तों बहुती ज़दा इंट्रस्टिंग और इंफॉर्मेटिव ये वीडियो होने वाली है आप सभी एशियकप 2022 के फैंस के लिए वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहीगा लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबस इतनी से रिक्वस्ट है क अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आउन कर दे ताकि आपको फ्रिकेट और आईपिल से जुड़ी ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो और अपडेट्स लगताद मिलती रहे दोस्तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले श्रिलंका की प्लेंग 11 के साथ तो फस्ट मैट से पहले जो प्रेस कॉन्फरेंस हुई थी उसमें श्रिलंका के कैप्टेन दसुन शानिका ने ये हिंट दिया है कि हम अपनी प्लेंग 11 में एक लेफ्ट आम सीमर को खिलाने वाले ऐसे में दोस्तो हाइली चांसेस हैं कि आपको इस मुकाबले में दिल्षान मधुशंका का डेब्यू होता हुआ नज़र आएगा इसके लावा रिपोर्ट्स ये भी निकल कर आ रहे हैं कि फास्ट बॉलिंग में दिल्षान मधुशंका को पार्टनर करते हुगे नज़र आ भी दे सकते हैं लेकिन दोस्तों मुझे लगता है कि ओपनिंग के मामले में आपको पतुम निसंका के साथ दनुश्का गुना तिलका ही ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे ऐसे में दोस्तों कुसल मेंडिस जो इस समय बहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं वो आपको मिडिल ओर में खेलते हुए नजर आ सकते हैं तो आपको शिलंका की प λέईंग 11 कुछ इस प्रकार की नजर आसकती है है ओपनिंग करते हुए आपको नजर आ सकते हैं दनुश्का गुना तिलका के साथ पतुम निसंका नंबर चार पर भनुका राजा पक्षा, नमबर पांच पर विकेट कीपर कुसल मेंडिस, नमबर छे पर आपको दिख सकते हैं दसुन शानका जो की कैप्टेन है, नमबर साथ पर वानिंदू हसरंगा, नमबर आट पर चमिका करुदनारतने, नमबर नौ पर महीश थिक्षाना, पर पिच काफी ज़दा टर्निंग होती है, तो आपको इस मैंच में तीन स्पिनर्स खेलते हुए नजर आ सकते हैं, जिसमें शामिल होंगे राशित खान, इसके इलावा मुझीरपुर रह्मान और नूर एहमद, लेकिन क्योंकि ये पहला मुकाबला होने वाला है एशिया क अब 2022 का तो मुझी नहीं लगता कि स्पिनर्स को इस पिच से बहुत ज़ादा मदर्द मिलेगी, तो अफगानिस्तान की टीम मेरे इसाब से सिर्फ दो स्पिनर्स के साथ ही मैदान में उतरेगी, जो कि राशित खान और मुझीरपुर रहमान होंगे, तो आपको जो अफगा अफगानिस्तान की प्लेंग 11 है, वो कुछ इस प्रकार की नजर आ सकती है, ओपनिंग करते हुए आपको नजर आ सकते हैं, हजरत उल्ला जजजाई के साथ विगेटी पर रहमन उल्ला गुर्बास, नमबर तीन पर आ सकते हैं, इबराहिम जादरान, नमबर चार पर उल्ला शिन्वारी, नमबर साथ पर राशित खान, नमबर आट पर करीम जनत, नमबर नौ पर नवीनुल हक, नमबर दस पर मुझीबुर रहमान, और नमबर ग्यारा पर फरीड एहमत मलिक या फिर फजल हक फरूकी में से कोई एक खेल सकता है, दोस्तों कुछ इस प्रकार क की नजरा सकती है, श्रिलंका और अफगानिस्तान की प्लेंग 11 एशिया कप 2022 के फर्स्ट मैच में, आपको दोस्तों क्या लगता है कि किन खिलाणियों को दोनों टीमों की प्लेंग 11 में मौका मिलना चाहिए, आप अपनी प्लेंग 11 हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, इसके लावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए, तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और आप हमारे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें, वहीं पर क्रिकेट मैचस की फैंटेसी प्लेंग 11, इसके लावा क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी खुड़ी बड़ प्षाइब। झार एक हमोड़ी हर से सब्सक्राइब ऑर दोस्तों के सब्सक्राइब करें दो